साथियों नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है C I E T N C E R T के लाइव interactive प्रोग्राम में, जिसे आप देख सकते हैं SWAYAM Prabha के किशोर मंच चैनल पर और हमारे YouTube channel N C E R T official पर भी। अपने टीवी सेट्स पर आप किशोर मंच DTH चैनल देख सकते हैं। चैनल नंबर्स हैं DD Free Dish के लिए 128, टाटा स्काई के लिए 756, डिश टीवी के लिए 2370, एयरटेल पर 440, वीडियोकॉन पर 477, सन डायरेक्ट पर 793 और आप हमें अपने जियो टीवी मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। और मुझे मालूम है कि हमारे क्यूरियस लिसनर्स को कई बार ऐसे सवाल आते हैं जो उनको हाथों हाथ पूछने होते हैं और अगर नहीं पूछे तो वो हमारे मन से चले जाते हैं, गायब हो जाते हैं वो सवाल। तो ऐसा न हो, सवाल गायब ना हो जाए, उसके लिए आप इंस्टेंटली हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारी YouTube जो चैनल है उसमें लाइव वीडियोस के नीचे चल रही लाइव चैट का हिस्सा बन करके। उसके अलावा आप हमारे, जी हाँ, toll free numbers, no money, आप इन टोल फ्री नंबर्स पर हमें कॉल कर सकते हैं 1800111265 और 1800112199 पर कॉल करके। कुछ अगर बनाते हैं, कोई पोस्टर बनाते हैं, कुछ क्रिएटिविटी आपकी है जो आप सबके साथ में शेयर करना चाहते हैं, तो उसे शेयर करने का तरीका है ciet.kishoremanch@gmail.com हमारी ईमेल आईडी, जहां पर आप अटैच करके भेज सकते हैं अपनी क्रिएटिविटी की पिक्चर्स, या अगर कोई सवाल, कुछ प्रॉब्लम है लिख करके वो भी भेज सकते हैं आप हमें। अब थोड़ी देर पहले आपने जैसे देखा था कि हम आर्ट को एंजॉय कर रहे थे, अब एंजॉयमेंट के बाद थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी और सेल्फ रिफ्लेक्शन की बात भी हम करेंगे, क्योंकि Internet पे हम सब पढ़ रहे हैं और Internet से हमारा बहुत ज़्यादा वास्ता बढ़ चुका है, बहुत ज़्यादा कनेक्शन बढ़ चुका है। तो उस कनेक्शन को लेकर के हम बात करने वाले हैं safe use of internet and social media की, जिसके लिए मैं वेलकम करना चाहूंगा शो में हरीश कुमार मीणा सर का। Sir, welcome to the show.
नमस्कार।
तो सर, आज आपने ये टॉपिक क्यों चूज किया है, सबसे पहले तो इस बारे में मैं जानना चाहूंगा।
आ, आ, नमस्कार। जो बच्चे हमारे हमें देख रहे हैं हमारे विभिन्न विभिन्न माध्यमों से, आ, जैसे कि रक्षित ने बताया कि आज हम बात करेंगे जो डिफरेंट मीडियम्स हैं, Internet है और Social Media है और इसके अलावा और भी जो संचार के माध्यम हैं, उनका बच्चों के लिए किस प्रकार सेफ यूज़ करें। तो जैसे कि आ, बात करते हैं हम तो आ, एक बच्चों में जब हम Upper-Primary की बात करते हैं तो कई सारे माध्यम हैं जिसमें Internet के विभिन्न माध्यम हैं। इसके अलावा बहुत सारे गैजेट्स हैं जिसमें टीवी, मोबाइल फ़ोन्स या और सारी चीज़ें हैं।
और जो मीडिया हमारे, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो उसकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग बच्चों में हम डेवलप कर पाएँ कि ये अलग अलग मीडियम है और इसको हमें किस प्रकार यूज़ करना है। इसके अलावा ये मीडिया किस तरह काम करता है और इसकी रियल और रील लाइफ में जो डिफरेंस है वो बच्चे समझ पाएँ। और इसके अलावा किस प्रकार ये जो अलग अलग माध्यम है, चाहे वो Internet हो, चाहे टीवी की बात करें हम, या मोबाइल फ़ोन्स की बात करें, या अखबारों की बात करें, या मैगज़ीन्स की बात करें, तो उनसे किस प्रकार से वो सही सूचना उनको मिले और वो डिफ्रेंशिएट कर पाएँ कि सही और फेक या उस तरह की जो गलत सूचनाएँ उसमें किस प्रकार से वो अंतर कर पाएँ, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा बच्चों में कि किस प्रकार जो जी अलग अलग माध्यम जिनकी हम बात कर रहे हैं उसको किस प्रकार वो यूज़ करें और सेफली यूज़ करें ताकि किसी तरह की अनसेफ सिचुएशन में वो नहीं आए। तो ये तीन चार जो मोटे मोटे उद्देश्य हैं इस आज के सेशन के, तो उसके बारे में हम लोग इसमें बात करेंगे। रक्षित।
तो सर मीडिया के लेकिन कई सारे फ़ायदे भी हैं, Social Media के भी कई सारे फ़ायदे हैं। हमें हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसे कि अभी के समय में अगर हम देखें तो Social Media इतना बड़ा रोल निभा रहा है हमारी सोशल डिस्टेंसिंग को एक्चुअली दूर करने में कि हम ऑनलाइन तो नज़दीक आ चुके हैं, चाहे हम रियल लाइफ में जितने भी डिस्टेंस को निभा रहे हों, तो वो फ़ायदे क्या क्या हैं उनके बारे में भी एक बार चर्चा हो जाए।
जी। जी हाँ, जैसा कि रक्षित सब जानते हैं कि आज Internet हो या मीडिया के और जो कम्युनिकेशंस मीडियम्स हैं या अखबार हैं या मैगजीन्स हैं, ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इनके पास है जो जो एक्सेस कर सकते हैं बच्चे।
जी।
तो आ, कह सकते हैं कि एक बड़ा एक स्टोर हाउस हम मान सकते हैं कि ये जो अलग अलग माध्यम है सूचनाओं का और बहुत सारी जानकारी जो बच्चों के लिए ज़रूरी हो सकती है, उस तरह की बहुत सारी सूचनाएँ इसमें रहती हैं।
हम्म।
और कोशिश करते हैं इसके माध्यम से कि बच्चे किस प्रकार अलग अलग जो माध्यम है वहाँ से किस तरह की सूचनाएँ प्राप्त कर सकते हैं। और मीडिया और जो सूचना है उसमें जो आपस में लिंक है और जो उनके रियल लाइफ का लिंक है उसको भी हम कोशिश करेंगे, जो आउटकम रहेगा वो यही कि वो बच्चे कोशिश करें कि वो लिंक वो अपने आप लिंकेज उसमें एस्टेब्लिश कर पाएँ। जैसे कि आप अगर स्क्रीन पे देखें तो आ, आ, कई तरह की सूचनाएँ हैं जिसमें आ, कोशिश करते हैं कई बार, जैसे अगर हमारे कोई पावर कट होने वाली है तो आजकल देखते हैं कि मैसेज मोबाइल पे आ जाता है कि इस शेड्यूल टाइम पे आपकी पावर कट होगी, तो ये एक सूचना हमें कई बार इनसे मिल जाती है। इसके अलावा जो मेरी वेट है, हाइट है या उस तरह की चीज़ें हैं जो अगर बढ़ रही हैं या नहीं बढ़ रही हैं तो उसके बारे में एज अप्रोप्रिएट कि उस एज में आपके कितनी हाइट या वेट या ये होना चाहिए और आपके दोस्तों में कितना है, तो वो सही है कि नहीं उसके बारे में सूचना। ये कुछ उदाहरण हम दे रहे हैं इसकी तरह, जैसे कि आजकल कोविड का माहौल है तो टीचर्स मैसेज देते हैं बच्चों को कि अलग अलग एक्टिविटीज़ या जो ऑनलाइन सेशंस हैं वो किस प्रकार होंगे। इसके अलावा डिबेट्स, अगर टीवी की हम बात करें तो पार्लियामेंट में अगर चल रही होती हैं या और जो इश्यूज़ हैं या देश विदेश में क्या हो रहा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाती है। आपके फेवरेट सॉन्ग्स के बारे में मिल जाती है। वेदर कंडीशंस है कि कल बारिश होगी या नहीं होगी या किस उस तरह का ताप, तापमान कितना रहेगा, आप बाहर जाने लायक स्थिति में, खैर अभी तो नहीं है लेकिन तो वो उस तरह की चीज़ें हैं।
हम्म।
आ, बहुत सारे शेड्यूल्ड हैं ट्रेन्स की, जैसे आप बात करें कुछ ट्रेन्स चालू हो गई हैं तो कहाँ कहाँ के, के, के लिए ट्रेन्स चालू हो गई हैं, तो इस तरह की बहुत सारी सूचनाएँ हैं। आ, और इसके अलावा जैसे अगर हम बात करें इसके सेफ्टी के कॉन्टेक्स्ट में तो अलग-अलग सिचुएशन में आप किसको कांटेक्ट कर सकते हैं वो भी आप Internet और इसके माध्यम से पता कर सकते हैं। वॉयलेंस की बात है, आप आपके नेबरहुड में कुछ इस तरह की घटनाएँ हैं उसके बारे में इससे पता कर सकते हैं। आपके जो टेक्स्ट या आपके जो स्कूल से संबंधित या जो एकेडमिक लाइफ से संबंधित चीज़ें हैं वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं अलग-अलग टॉपिक्स पे Internet के माध्यम से, लैपटॉप चाहे मोबाइल और या फिर टीवी पे आजकल बहुत सारे ऑनलाइन NCERT ने शुरू किए और, और भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जो जिन्हों जिनके प्रोग्राम्स चल रहे हैं। SWAYAM Prabha एक प्लेटफॉर्म है जिस पे काफ़ी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट काम कर रहे हैं और इस तरह की हिस्ट्री और बहुत सारी चीज़ें हैं जो Internet से बच्चे एक्सेस कर सकते हैं। तो एक माध्यम है, एक प्लेटफॉर्म है जो बच्चों को अलग-अलग तरह की जो उनके लाइफ से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ से वो प्राप्त कर सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है माध्यम इसका और बहुत सारी सूचनाएँ इस माध्यम से हम प्राप्त कर सकते हैं। और लेकिन जो एक बहुत ज़रूरी चीज़ जब हम सेफ्टी की बात करते हैं तो इस तरह की जो सूचनाएँ हैं उसको वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है और ट्रस्टेड सोर्स, जो जो भी सोर्स हम इंफॉर्मेशन का है वो सोर्स ऑथेंटिक होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। और कई बार होता है कि अनट्रस्टेड सोर्सेज भी होते हैं और बहुत सारी फेक चीज़ें हैं, तो उसको भी आइडेंटिफाई करना, बच्चों में वो स्किल डेवलप करना बहुत ज़रूरी है कि जो इन्फॉर्मेशन है वो सही है कि नहीं, उसका सोर्स जो है वो ऑथेंटिक है कि नहीं। और आ, किसी तरह की सिचुएशन में अगर वो पढ़ते हैं तो उनको फिर एक ट्रस्टेड एडल्ट जिस पे वो भरोसा करते हैं, जब हम बात करते हैं सेफ्टी नेट की, तो वो आइडेंटिफाई करके रखें कि इससे संबंधित जो भी कभी कोई परेशानी होगी तो वो किससे बात करें। तो ये बहुत सारी सूचनाओं का एक समंदर है, Internet है या Social Media है या और जो प्लेटफॉर्म्स, जब हम टीवी, मैगजीन्स और अखबारों की बात करते हैं तो हमारी बहुत सारी जो डेली लाइफ की चीज़ें हैं वो उससे संबंधित सूचनाएँ हम यहाँ से प्राप्त करते हैं। तो एक बहुत ज़रूरी हमारे जीवन का एक अहम हिस्सा हो गया है आजकल ये। तो इसका किस प्रकार सेफली यूज़ करें ये बच्चों को समझना बहुत ज़रूरी है।
रक्षित।
सर एक सवाल हमारे पास में जिसको मैं आई होप कि हम इसे एंड में ले पाएँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये सवालों के समंदर में कहीं खो ना जाए। खूब सारी चैट हमारे पास में आ रही है सर।
जी जी जी।
सवाल ऐसा है कि एज गैप जो हमारे घर में ऐसा है कि अडल्ट्स जो हैं वो टेक्नोलॉजिकली इतने अवेयर नहीं है और हम यंगस्टर्स जो हैं हम रिस्क से प्रोन हैं, हम तो किसी भी चीज़ का शिकार हो सकते हैं।
जी जी।
तो जब आपने कहा कि किसी अडल्ट के पास जाकर के हम मदद ले सकते हैं जब भी हमें Social Media या किसी चीज़ में सुपरविजन की ज़रूरत हो, तो हम ऐसे में अगर बड़ों के पास जाते हैं तो उनका पहला रिएक्शन सिर्फ यही होता है कि नहीं ये सब करना छोड़ दो, ये बंद कर दो, वो डिलीट कर दो, ये अकाउंट बंद करो, ये मत करो, वो मत करो, और दूरी बना लो उससे।
जी। हम्म। जी जी जी।
तो ये दूरी बना लेना भी हानिकारक हो सकता है, क्योंकि आपने कहा कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ही ऑनलाइन अवेलेबल है, उससे कट करके भी रहा नहीं जा सकता, और उसके साथ रहने के जो हार्मफुल इफेक्ट्स हैं अगर वो बताने वाला किसी के घर में ना हो तो वो किसको अपनी ये प्रॉब्लम पहुंचाएँ।
जी जी जी। जी आ, बहुत अच्छा सवाल है और देखिए हमारे देश में बहुत विविधताओं से भरा है। शहरी क्षेत्र में देखें तो लोग बहुत इसके बारे में जानते हैं और कुछ लोग हैं, अगर ग्रामीण परिवेश की बात करें तो जो जनरेशन गैप जो बात की हमारे दर्शक ने, तो वो बहुत है। तो आप कोशिश करें, ज़रूरी नहीं है कि वो परिवार में कोई हो, आप अपने अगर बच्चों की बात करें तो किसी टीचर से आप बात कर सकते हैं, या फिर आपके और आस पड़ोस में कोई ऐसा हो जो एक्सपोज हो टेक्नोलॉजी यूज़ में, तो उस पर अगर आपके सामने कोई किसी तरह की रिस्की सिचुएशन है तो उससे ज़रूर बात करें। और जहाँ तक मदद की बात है कि जो Internet है या उससे आप किस प्रकार से सहायता ले सकते हैं, तो टीचर्स एक अच्छा विकल्प है इसका। तो टीचर्स से ज़रूर बात करें और आसपास अगर आप देखें कि अगर ग्रामीण परिवेश में बात करें हम, या ऐसा जहाँ परिवार में कोई ऐसा नहीं है जो जनरेशन गैप है और जो इस तंत्र से वाकिफ़ नहीं है, तो फिर आसपास मदद ले सकते हैं किसी, लेकिन ये होना चाहिए कि वो भरोसे का हो और ट्रस्टेड हो, आपसे संबंधित जो भी सूचनाएँ वो सही सूचनाएँ या सही जो उसकी तकनीक है या जो प्रोसेस है वो सही बताए।
हम्म। जी।
तो ये बहुत ज़रूरी है जब हम किसी दूसरे से बात करें। तो ट्रस्टेड में जब हम बात करते हैं तो टीचर्स है जिस पे बच्चे, अगर एक स्टडी में भी हमने पाया कि सबसे ज़्यादा जो बच्चे ट्रस्ट करते हैं अपने टीचर्स पे या अपने पेरेंट्स पे, तो इस उनकी जो विकल्प है जो जिस पे वो ट्रस्ट करते हैं तो उसको जहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि उसको प्रथम उसमें रखें पंक्ति में। जी।
जी सर, आपने बिल्कुल सही कहा कि अपने आसपास किसी भरोसेमंद बड़े इंसान को ढूंढना आसान हो सकता है। मे बी वो कोई टीचर हो या कोई बड़े भाई बहन, कोई कजिन, कोई चाचा या कोई भी हो सकता है आपके परिवार में जिस पे आप भरोसा करते हो, जो आपका नुकसान ना करा सके दर्शकों, तो आप उन पर यकीन करके अपनी समस्या उन्हें बता सकते हैं।
जी।
एक सवाल सर और आया हमारे पास जो कि दो तीन दर्शकों ने कर दिया एक साथ, और ये है कि डिबेट्स कई बार ये हो रही हैं कि Internet हमारे लिए हार्मफुल है या नहीं है, स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है, तो क्या ये हार्मफुल है या नहीं है, क्योंकि आपने कुछ फ़ायदे तो बता दिए हैं। तो अब हम रियल और ऑनलाइन लाइफ जो है उसमें कुछ फ़र्कों के बारे में बात करके ये समझ सकते हैं क्या कि किस तरीके से Internet हमारे लिए थोड़ा हार्मफुल भी है और हम एक बीच की लाइन ड्रॉ कर सकते हैं?
जी जी जी। जी आ, हम बात करेंगे इस इस इसके बारे में भी आगे, लेकिन क्योंकि सवाल आया तो अभी जवाब देना ज़्यादा बेहतर होगा, तो एक संक्षिप्त रिप्लाई यही दे सकते हैं कि जहाँ तक बात करें स्क्रीन टाइम जो बढ़ गया उसकी, तो जब भी लगे आपको कि आप अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं फिजिकली, या आपकी आँखों में आँखें दर्द कर रही हैं, या किसी भी तरह का तनाव आप फील कर रहे हैं, तो मैं तो सलाह दूँगा कि फिर आप थोड़ा सा उसमें आप कोई और एक्टिविटीज़ कर लें जो अपनी पसंद की हैं, या कोई फिज़िकल एक्टिविटी या योगा या उस तरह की कोई दूसरी जो आपको पसंद हो, आपकी मन या पसंदीदा वो एक्टिविटी होनी चाहिए, ताकि उससे जो स्ट्रेस है वो जल्दी रिलीज़ कर पाएँगे आप।
जी।
और ज़रूरी नहीं है कि आप दिन भर स्क्रीन के सामने बैठे रहें, जब भी आपको अनकंफर्टेबल लगे, असहज महसूस करें आप, तो किसी और गतिविधि में अपने आप को इन्वॉल्व करें, ताकि वो जो आपको जो भी स्ट्रेस है या और किसी तरह की शारीरिक परेशानी हो रही है तो उससे आपको निजात दिला पाएँ। जहाँ तक की बात है कि Internet, तो जैसा कि हमने कहा एक समंदर है, अब इसमें से सेफ चीज़ें आपके लिए क्या ज़रूरी हैं और क्या हानिकारक हैं, उसकी पहचान करना बहुत ज़रूरी है। और कई बार हम लोग नहीं करते हैं, तो कई बार लोग कहते भी हैं कि एक नशे की तरह है Internet या Social Media की जब हम बात करते हैं, और बहुत सारा हम समय उस पर अपना बर्बाद करते हैं, और एक लंबे समय के बाद हम रियलाइज़ करते हैं कि हमने अपना एक कीमती समय व्यर्थ में गंवा दिया।
जी।
तो इसलिए जो एडिक्शन है, जब मीडिया की हम बात करते हैं या Social Media की बात करते हैं, बहुत से बच्चे टीवी गेम्स में बहुत अपना टाइम स्पेंड करते हैं, जो फिर उनकी फिज़िकल के साथ साथ एकेडमिक लाइफ को या और तरह के मेंटल स्ट्रेस होते हैं उससे, तो उस पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
तो बच्चों को, पेरेंट्स को और टीचर्स को, सबको इसको ध्यान देना है कि वो किस प्रकार से जो उसका ऑप्टिमम टाइम है जो उनके लिए ज़रूरी है उसको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। एक एक्टिविटी है जो हम बताएँगे लास्ट में कि किस प्रकार आपको अपने टाइम डायरी को मेंटेन करना है और आप उससे पता कर सकते हैं कि आप Internet पे या Social Media पे अपना समय व्यर्थ गंवा रहे हैं या वो आपके लिए यूज़फुल है, तो वो उसके बारे में हम आ, बाद में बात करेंगे। आ, जो एक जी
आ, सर मिलते जुलते हालाँकि काफ़ी सारे सवाल आए हैं जिनको आपने एड्रेस भी कर दिया है एक ही साथ के, क्योंकि Social Media इस पैंडेमिक टाइम्स में हमारी लाइफ का हिस्सा बन गया है, हमारी लर्निंग का हिस्सा बन गया है। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि हम Internet पर पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, सीख रहे हैं, तो ये एक बुरी चीज़ नहीं रह गई है कि घर वाले सिर्फ ऐसा कह करके दरकिनार कर दें कि Social Media या Internet बिल्कुल अच्छा नहीं है, किसी काम का नहीं है, आपका कोई फ़ायदा नहीं हो सकता।
जी जी हम्म, जी जी
तो फ़ायदे हैं लेकिन नुकसान भी हैं। जिस तरह से हम देखते हैं सर कि ऑनलाइन अगर कोई चीज़, कोई पोस्ट आ रही है जो हमको काफ़ी लुभा रही है, हमारी रियल लाइफ चाहे वैसी नहीं है, हमारे पास अगर एक शानदार लग्जरी कार नहीं है, लेकिन हम किसी और की कार के साथ में फोटो खींच करके उसे पोस्ट करते हैं और एक भ्रामक जो आपने एक वर्ड यूज किया था, एक इल्यूजरी अपना पोजीशन क्रिएट करते हैं, अपनी एक इमेज क्रिएट करते हैं ऑनलाइन जो कि सच नहीं है और जो हमें भी मालूम होता है कि सही नहीं है, पर ऐसा करते हैं।
हम्म, जी।
ये क्यों होता है और इससे कैसे हम पार पा सकते हैं सर?
हाँ, देखिए ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफरेंस <laughs> मतलब वेरी करता रहता है। आ, जैसा कि मैंने कहा ना, एक नशा या एक लत लग जाती है। आप एक अलग दुनिया में जो जब हम बात करते हैं रियल लाइफ की या रियल लाइफ की, जो हम अपने आसपास विभिन्न जो मीडियम्स हैं या सोशल वेबसाइट्स पे जब हम देखते हैं कि अलग-अलग तरह की लोग फ़ोटो पोस्ट कर रहे हैं और एक कई बार वो फेक भी होती हैं या दूसरे उसमें सच्चाई से काफ़ी दूर होती हैं उस तरह की, या मीडिया में या टीवी में हम देखते हैं तो उससे काफ़ी प्रभावित होते हैं और हर कोई चाहता है कि वो एक जो उसके रियल सिचुएशन है उससे अलग या अच्छा दिखने की कोशिश होती है या अच्छा अपने आप को प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, खासकर जब हम Social Media पे जाते हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा चैनल हमारे सामने होता है जिसको हम अपनी तरफ आकर्षित या प्रभावित करने की कोशिश करते हैं।
हम्म। जी।
तो इसलिए उस तरह की चीज़ें या उस तरह की प्रवृत्ति हम बच्चों में और ख़ासकर एडल्ट्स में सब में देखने, ऐसा नहीं है कि बच्चों में ही है, एक स्टेज धीरे-धीरे और ये एडल्ट्स में भी पाई जाती है कि वो अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए या अपने आप को अच्छा प्रेजेंट करने के लिए या जो सामने एक अपनी एक अलग इमेज क्रिएट करने के लिए, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो बच्चों को कोशिश हम वही करते हैं इस तरह के मॉड्यूल के माध्यम से इस तरह कि वो कोशिश करें कि वो जो रील लाइफ है और रियल लाइफ है जो आपको दिखता है Social Media पे या टीवी पे उस पे, और जो वास्तविक में आप हैं और आपके जीवन के आसपास हैं उसमें आप डिफ्रेंशिएट कर पाएँ। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि बहुत सारे हेल्थ ड्रिंक्स के या कई तरह के एडवर्टाइजमेंट्स हम देखते हैं जो हाइट, वेट और इनको बढ़ा देते हैं या घटा देते हैं।
हम्म।
इस तरह की चीज़ें बहुत फेक है, तो उसमें आइडेंटिफाई करना, या फिर देखते हैं कि कई बार कुछ हाई स्पीड बाइक्स की बात करते हैं, उसकी उस तरह के ऐड आते हैं, रियल बॉयज़ जिसमें बात करते हैं या हीरोइज्म की बात होती है या एडवेंचर की बात होती है, तो वो बहुत ही एक जब भी फिल्माए जाते हैं तो बहुत प्रोटेक्टिव और सेफ्टी मेजर्स के साथ किए जाते हैं, लेकिन वो दिखाया इस तरह जाता है कि और उससे काफ़ी यूथ प्रभावित होता है और बच्चे कई तरह के उसको देख के कई बार है कि वो रिस्की सिचुएशन में उस तरह की एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते हैं जिससे उनकी जान को भी खतरा हो सकता है।
हम्म, हम्म।
तो ये सारे कुछ हैं, पॉपुलर एडवर्टाइजमेंट्स हैं कि आप ये कोचिंग क्लास ज्वाइन कर लें या आपके 95 सिक्योर्ड हैं, मार्क्स हैं, इस तरह के बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स हैं जो हम मीडिया में देखते हैं। तो ज़रूरी है कि हम लोग इस चीज़ को समझ पाएँ कि जो स्क्रीन पे हम देखते हैं या Social Media पे जो देखते हैं वो जो वास्तविक जीवन है उससे काफ़ी भिन्न होता है। तो बच्चों में ये समझ क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा जो मीडिया पे या Internet पे जो हमेशा जो दिखाया जाता है वो हमेशा ठीक नहीं होता है, उसको हमें क्रॉस चेक कर लेना चाहिए। और क्लैरिफिकेशन कई बार टीचर्स से भी या फिर जो ट्रस्टेड सोर्सेज की जब हम बात करते हैं तो उनसे ज़रूर पूछना चाहिए कि इस तरह की जो चीज़ें हैं या प्रोडक्ट्स हैं जो हम देख रहे हैं एडवर्टाइजमेंट्स के थ्रू या अलग अलग इन्फॉर्मेशन है जो अलग अलग तरह की चीज़ें क्लेम करती हैं तो वो ट्रस्टेड हैं कि नहीं, तो एक वेरिफिकेशन ज़रूर उस तरह की इन्फॉर्मेशन का बच्चे आ, को कर लेना चाहिए उस तरह। और ये बहुत ज़रूरी है हमें मतलब इसको जब हम बात करते हैं Internet और इसकी सेफ़ यूज़ करने की। आ, जब हम जी।
सर हमारे पास में दो और व्यूअर्स के रिस्पॉन्सेज आए हैं। ऐश का पूछना है कि रक्षित भ्रामक का इंग्लिश में क्या मतलब होता है, तो मैं बता देता हूँ। इट्स मिसलीडिंग, यानी कि आपको गलत तरफ ले जाने वाला, यानी कि हो कुछ और और दिखाई कुछ और दे, ऐसी चीज जो भ्रम पैदा करे, इल्यूजन पैदा करे।
जी जी। हम्म, जी।
और एक सर सवाल ये है कि Internet पर ये कैसे आइडेंटिफाई किया जाए कि क्या हमारे लिए अच्छा है क्या नहीं, कौन सा प्लेटफॉर्म हमारे लिए अच्छा है कौन सा नहीं।
जी, उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले हम जो प्लेटफॉर्म्स हैं डिफरेंट उसके बारे में एक छोटा सा बात कर लेते हैं। जैसे ऑलरेडी हम कह चुके हैं कि Internet की जब हम बात करते हैं तो वो फ़ोन के थ्रू एक्सेस करते हैं हम या लैपटॉप या कंप्यूटर के माध्यम से।
राइट सर। हम्म।
और फिर Internet पे बहुत सारे अलग अलग तरह के ऐप्स हैं जिसमें Social Media के बहुत सारे ऐप्स हैं। मैं किसी ऐप का नाम लेने की कोशिश नहीं करना चाहता। तो बहुत सारे ऐप्स हैं, बहुत सारे गेम्स के ऐप्स हैं और कई तरह के साइट्स हैं जो अट्रैक्ट करती हैं और बच्चे और एडल्ट्स भी उस पर काफ़ी अपना समय व्यतीत करते हैं। एक ये हो गया। एक हो गया जो टीवी चैनल्स हैं हमारे सामने, जो टीवी है उसमें बहुत सारे चैनल्स हैं, उसमें अलग अलग तरह के जो लाइफ लाइफस्टाइल से रिलेटेड हैं या स्पोर्ट्स के हैं, न्यूज़ चैनल्स हैं, कुछ इन्फॉर्मेटिव और एकेडमिक से रिलेटेड भी हैं और कुछ एंटरटेनमेंट के चैनल्स हैं। तो वो सारे हैं जहाँ से भी हमें कई तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती है। इसके अलावा रेडियो एक बड़ा माध्यम है, एफएम और इसके अलावा जो और रेडियो के चैनल्स हैं, न्यूज़पेपर्स हैं और मैगज़ीन्स हैं। तो ये मोटे मोटे माध्यम हैं जो हम, जिससे हम अलग डिफरेंट सूचनाएँ प्राप्त करते हैं। अब जो बात जब हम, आपने कहा कि किस प्रकार हम लोग डिफ्रेंशिएट कर पाएँ कि Internet पे जो सूचना है वो सही है कि नहीं, तो वो एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। और तो उसके लिए मैं, हम कहना चाहेंगे कि जैसे कि अगर हम न्यूज़ की बात करें तो आप देख रहे हैं कि WhatsApp पे और बहुत सारी जो Facebook पे या उस तरह के जो भी हम मीडियम्स यूज़ करते हैं, बहुत सारी फेक न्यूज़ आती हैं। तो कोशिश करें कि जब भी आप किसी न्यूज़ को एक्सेस करें, उससे संबंधित कोई चीज़ आप एक्सेस करना चाहते हो माध्यम से, तो यूजुअली जो ऑथेंटिक साइट्स हैं जो न्यूज़ चैनल्स हैं जो आप देखते हैं या जहाँ से आप एक्सेस करना चाहें, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की जो वेबसाइट है, जो गवर्नमेंट रन वेबसाइट है, उस पर ज़रूर आप देखें उस न्यूज़ से संबंधित क्या चीज़ें हैं। एएनआई का एक बड़ा नेटवर्क है। इसके अलावा बहुत सारे जो ट्रस्टेड नेटवर्क्स हैं, न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, उनकी वेबसाइट्स को या दूरदर्शन की आप वेबसाइट ले सकते हैं या जीओवी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो पोर्टल है उस पर भी कई तरह की सूचनाएँ हैं। तो कोशिश करें कि जब भी आप न्यूज़ या उससे संबंधित कोई चीज़ें एक्सेस करना चाहें, और इंटरनेशनल जब बात करें तो आप जो भी और सोर्सेज हैं जो ऑथेंटिक हैं उन पे ही जाएं और वहाँ से कोशिश करें कि न्यूज़ से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं वो एक्सेस करें। और अगर आपको लगता है कि वहाँ पे उस तरह की जो आपने सुनी है, आपके पास जो आई है, अगर वो वहाँ नहीं है तो आप थोड़ा सा डाउट कर सकते हैं उस तरह की न्यूज़ पे, तो इसलिए कोशिश करें। और कई बार जो सूचनाएं आती हैं अलग अलग माध्यम से, तो वो एक जगह है तो क्या वो दूसरी जगह भी है, तो एक क्रॉस चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि जो मेजर न्यूज़ आइटम्स होते हैं वो एक दो अलग अलग प्लेटफॉर्म पे हमें देखने को मिल जाते हैं। तो वो न्यूज़पेपर में है कि नहीं, वो अलग अलग दो तीन जो न्यूज़ वेबसाइट्स हैं उस पर है कि नहीं, तो क्रॉस चेक भी कर लेना चाहिए जब भी हम किसी तरह की न्यूज़ हमारे सामने आती है। आज के माध्यम में या कई सारे जब अनरेस्ट की जब हम बात करते हैं तो बहुत सी फेक न्यूज़ चलती हैं, तो उनको फॉरवर्ड करने से पहले एक बार अलग अलग माध्यम से आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा जो बहुत सारी फेक न्यूज़ आती हैं उसमें कई बार होता है कि कई तरह की स्पेलिंग मिस्टेक्स हो सकती हैं, या जो उनका जो फ़ॉन्ट है या जो उसका जो फॉर्मेट है वो यूजुअली थोड़ा सा जो मेन स्ट्रीम न्यूज़ जब हम देखते हैं उससे अलग होता है, तो उससे भी हम पता कर सकते हैं कि वो फेक है कि नहीं। आ, इस तरह की सारी चीज़ें हैं, उसकी लैंग्वेज को देख के कई बार पता लग जाता है। इसके अलावा बहुत सारी जो न्यूज़ हैं वो सर्वे और पोल से संबंधित होती हैं जिसका कोई सोर्स नहीं होता, तो उस तरह की जो न्यूज़ है उसको भी हम ऑथेंटिक नहीं मानते, क्योंकि अधिकतर जो न्यूज़ होती हैं ऑथेंटिक न्यूज़ होती हैं वो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन उसमें ज़रूर होता है, खासकर अगर हम सर्वे या पोल्स की या इस तरह की चीज़ों की बात करें तो वो जब भी आप एक्सेस करें तो वो देख लेना बहुत ज़रूरी है हमको जब हम बात करते हैं इस तरह की इंफॉर्मेशन के बारे में। आ, कई बार होता है कि जो सूचना हमें मिलती है वो हमने सुना नहीं होता या बहुत ड्रामेटिक उसमें उस तरह का होता है और कई बार अनसाइंटिफिक बिहेवियर को भी प्रमोट करती हैं, तो इस तरह की सूचनाएं भी बहुत ज़्यादा उसकी प्रोबेबिलिटी होती है कि वो अनरियलिस्टिक हो सकती हैं। तो उस तरह की सूचनाओं पे भी आप थोड़ा सा ध्यान दें जो आपको लगे कि थोड़ा सा उनका अनसाइंटिफिक बिहेवियर है या ड्रामेटिक है या उस तरह की। और कई बार होता है कि आप जो भी वेबसाइट जहाँ से आप एक्सेस कर रहे हैं उसको ज़रूर देख लें कि वो जो भी वेबसाइट का डोमेन नेम है या वो आपको अनरियलिस्टिक लग सकता है, क्योंकि बहुत सारी सिमिलर फेक वेबसाइट्स भी होती हैं जो ऑथेंटिक साइट होती है उससे मिलती जुलती वेबसाइट होती हैं फेक, तो वहाँ पे भी उस तरह की चीज़ें आप ज़रूर चेक करें कि जो भी आप सोर्स देख रहे हैं वो ऑथेंटिक है कि नहीं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स के बारे में या कई बार बायस्ड इंफॉर्मेशन होती है, तो कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा अलग-अलग जो माध्यम हैं उससे एक्सेस कर पाएँ और फिर उसके बाद उस न्यूज़ एजेंसी या उस न्यूज़ के ऊपर अपने पेरेंट्स के साथ में ज़रूर डिस्कस करें या अपने जो साथी हैं उनके साथ डिस्कस कर सकते हैं कि वो कई बार बायस्ड व्यू पॉइंट की भी हम बात करते हैं कि एक सेगमेंट है जो एक ख़ास आइडियोलॉजी को प्रमोट करने की कोशिश की जाती है और एक दूसरा सेगमेंट है जो एक ख़ास उसको, तो कई बार उसमें बायस्ड होते हैं, तो दोनों माध्यमों को बच्चों को समझना कई बार ज़रूरी होता है ताकि दोनों व्यू पॉइंट, तो वो ज़रूर अपने जो ट्रस्टेड एडल्ट्स हैं उनके साथ डिस्कस करें उस तरह की चीज़ों को, तो आप एक बेहतर तरीके से उस सूचना के बारे में जो रियलिस्टिक चीज़ें हैं उसके बारे में समझ अपनी बना पाएंगे। इसके अलावा कुछ जो पोस्ट होती हैं या इन्फॉर्मेशन या न्यूज़ होती है वो बहुत फ़नी और इंटरेस्टिंग टाइप की भी होती हैं और WhatsApp पे और इस पे आती रहती हैं और इसके अलावा कहीं और प्लेटफॉर्म्स में वो हमको मिलती नहीं है, तो उस तरह की चीज़ें भी आप क्रॉस चेक कर सकते हैं कि वो और प्लेटफॉर्म्स पे भी वो है कि नहीं। और कुछ वेबसाइट होती हैं जो जिसमें देखिए ऑनियन न्यूज़ और फेकिंग न्यूज़ इस तरह की जो है जो जस्ट फॉर मेकिंग फ़न वो होती हैं और कई बार हम लोग आ, उसको सही समझ के आगे फॉरवर्ड भी कर देते हैं। एक्चुअली ऐसा मैंने खुद ने किया हुआ है, फिर जब मुझे बाद में पता लगा तो वो फेकिंग न्यूज़ का ही था, बाई चांस यहाँ पे <laughs> उसी का उदाहरण भी दिया हुआ है।
जी।
तो इस तरह की जो भी न्यूज़ है आप फॉरवर्ड करने से पहले या उसको देखने से पहले ज़रूर देखें कि वो उसका सोर्स क्या है और वो सोर्स ऑथेंटिक है कि नहीं। तो ये एक चीज़ है जो हम सबको ध्यान देनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन को जब भी हम एक्सेस करें तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि उसका जो सोर्स है वो ठीक है कि नहीं।
राइट।
तो डिफरेंट जी
सर एक क्वेश्चन हमारे पास ये भी आया है इसी से जुड़ा हुआ कि सर एस आर तूर जी का ये मैसेज है, कहते हैं कि फेक न्यूज का क्या हमारे ऊपर इम्पैक्ट और इन्फ्लुएंस हो सकता है? मतलब जैसे आपने अगर फॉरवर्ड कर दी थी वो फेक न्यूज, तो उससे आ, उसी तरह से और क्या क्या हार्मफुल इफेक्ट्स हो सकते हैं, क्या हमें सामना करना पड़ सकता है?
जी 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 हम्म हम्म जी फेक न्यूज़ है कि कई बार अलग अलग पर्पस होते हैं फेक न्यूज़ क्रिएट करने के। आ, उसमें कई बार होता है कि कुछ र्यूमर्स होते हैं जो फैलाने के लिए किए जाते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि वो आपको मेंटली डिस्टर्ब करें, आपको ये जो जो आपकी सामान्य मानसिक स्थिति है उसको भी परेशान कर सकती है वो।
हम्म।
और इसके लीगल कॉम्प्लिकेशंस बहुत हैं कि अगर आप कोई फेक न्यूज़ है आपके पास है या आप उसको आगे फॉरवर्ड करते हैं तो वो एक लीगल कॉम्प्लिकेशन में भी आप फंस सकते हैं। उसके जो जो लीगल पनिशमेंट्स हो सकते हैं वो भी हो सकता है कि आपको झेलने पड़े। तो इसलिए जहाँ तक हो कंटेंट जब तक आप खुद ट्रस्ट ना करें उस पर और उसका सोर्स वेरीफाई नहीं कर लें और उस सूचना को वेरीफाई नहीं कर लें तो आगे फॉरवर्ड ना करें। तो ये इम्प्लीकेशंस हैं जो हो सकते हैं, कुछ आपके फिज़िकल और मेंटल इश्यूज से रिलेटेड हो सकता है, आपको कहीं फेक न्यूज़ें कई बार परेशान कर सकती हैं और अगर आप उसको आगे फॉरवर्ड करते हैं तो फिर उसमें लीगल कॉम्प्लिकेशंस भी हैं जिनका आपको सामना करना पड़ सकता है।
सर एक ये भी एस्पेक्ट इसका मुझे ऐसा लगता है कि हमारे माइंड को इस तरह से मैनिपुलेट कर दिया जाता है कि हमें पता भी नहीं चलता कि हमारी राय किस तरह से बदल दी गई और सर्टेन किसी पार्टी ने या फिर किसी प्रोडक्ट ने इस तरह से मेरे ब्रेन को मैनिपुलेट कर दिया कि अरे भाई इससे तो 99.9% कीटाणु खत्म हो जाते हैं तो मुझे तो बस यही खरीदना है, जबकि उसका कोई वैलिड प्रूफ नहीं होगा, लेकिन मैं उस फेक न्यूज फेक आइडिया से अपना मन बना लूँगा कि अब मुझे ये चीज नहीं खरीदनी, ये करनी है, इसे वोट नहीं देना है, उसे देना है।
और जी। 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 जी जी।
ये फेक न्यूज भी कर सकती है, उसको रियल होने की जरूरत ही नहीं है।
जी जी। हम्म। जी जी। नहीं, बेसिकली मैंने जैसे शुरू में बोला भी कि जो फेक न्यूज़ ऐसा नहीं है कि वो कहीं से आती है, वो क्रिएट की जाती है और उसका एक पर्पस होता है आ, करने का।
जी।
तो वो पर्पस कई बार हमें हम नहीं समझ पाते हैं, जो कि हमारी जो अवेयरनेस है उससे संबंधित वो पूरी नहीं होती है। तो वो सारी चीज़ें जो आपने रक्षित कही बिल्कुल सही है कि एक ख़ास तरह की हमारी सोच को डेवलप करने के लिए या हमें उसको इन्फ्लुएंस करने के लिए वो अलग-अलग एरिया से रिलेटेड हो सकती हैं। तो वो इसीलिए ये फेक न्यूज़ क्रिएट की जाती है और वो पर्पसली क्रिएट की जाती है और उनका एक ऑब्जेक्टिव होता है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम जो भी हमारे पास आ रहा है उसको ध्यान से हम देखें और अगर वो अनरियलिस्टिक लगे तो हम उसको अवॉइड करें और कहीं से भी अगर वो हमें अनसेफ कर सकती हो, चाहे वो फिज़िकली, मेंटली या लीगली, तो उसको अवॉइड करें उस तरह की चीज़ों को। तो ये सारी चीज़ें हैं।
राइट सर,
रक्षित, अब हम थोड़ी सी बात करेंगे कि हम लोग ऑनलाइन सेफ्टी के बारे में कि हम किस प्रकार अपना ध्यान रखें, क्योंकि बच्चों की जब हम बात करते हैं तो कुछ यहाँ केस स्टडीज़ हम लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसमें एक है कि रिया की ये केस स्टडी है जिसमें है कि उसके लैंडलाइन नंबर पे कॉल आता है और कहते हैं कि आपका नाम शॉर्टलिस्ट हुआ है फ्री गिफ्ट के लिए। इस तरह की कॉल्स मेरे पास भी बहुत आती हैं और रक्षित ज़रूर आपके पास भी आई होंगी कि आपका नंबर सेलेक्ट हुआ है, आप ये कर दीजिए, वो दीजिए।
बिल्कुल सर। स्पैम कॉल्स कहते हैं सर।
जी। तो ये ये बहुत कभी भी कोशिश करें कि जब तक आप सामने वाला जो कॉलर है उसको अगर वो ट्रस्टेड सोर्स से नहीं है या आप उसको नहीं जानते हैं तो अपनी कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन उस तरह की यूजुअली कई बार बैंक अकाउंट डिटेल्स मांगते हैं या और आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछते हैं या और कई बार ये होता है कि ये सीरीज़ ऑफ इंफॉर्मेशन डिफरेंट मोटिव्स बता के कभी फ्री गिफ्ट के नाम पे आपकी डेट ऑफ बर्थ ले लेंगे, फिर किसी और चीज़ के नाम पे आपका मोबाइल नंबर एक्सेस कर लेंगे, तो फिर वो सारी इन्फॉर्मेशन को एक जगह गैदर करके हो सकता है कि आपके साथ कोई इकोनॉमिक ऑफेंस हो, आपके अकाउंट से कुछ पैसा या आपके उस तरह की चीज़ें भी इसमें देखने को मिलती है। जो दूसरी केस स्टडी है जो हम स्क्रीन पे देख सकते हैं वो देव और उसके रिगार्डिंग है। तो वो आपस में चैट करते हैं ऑनलाइन और दोनों के कॉमन इंटरेस्ट होते हैं और फिर ये म्यूज़िक फेवरेट सॉन्ग के लिए वो फ़ोन नंबर या WhatsApp नंबर वगैरह शेयरिंग की बात है। तो दोनों ही चीज़ें हैं जिसमें अवॉइड करें आप जब तक आपके सामने जो ट्रस्टेड सोर्स है वो उसको अगर इस तरह की अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो, चाहे वो आपका एड्रेस हो गया, आपका मोबाइल नंबर हो गया या आपका और जो चीज़ें हैं वो शेयर ना करें, तो ये बच्चों को ध्यान रखने की बहुत ज़रूरी है। जो तीसरी केस स्टडी है कि हम देखते हैं कि जो डिफरेंट Social Media Platforms हैं उसमें कई बार बच्चे आपस में चैट करना शुरू कर देते हैं और फिर होता है कि वो अपनी फ़ोटो शेयरिंग शुरू होती है या कई तरह की चीज़ें होती हैं और फिर मिलने की भी बात होती है। तो इस तरह की सिचुएशंस को भी बच्चों को अवॉइड करना चाहिए जब तक आप सामने वाले के बारे में पूरी तरह संतुष्ट ना हो जाएं, जब तक ना उसको पर्सनल इन्फॉर्मेशन आप शेयर करें और ना ही इस तरह का कोई रिस्की सिचुएशन लें जिसमें आप उनसे मिलने कहीं बाहर पब्लिक प्लेस में जाएं विदाउट इन्फॉर्मिंग आपके जो पेरेंट्स हैं उनको या कोई ट्रस्टेड एडल्ट है उनको। एक और इशू है जो है कि साइबर बुलिंग की जब हम बात करते हैं तो Social Media Platforms पे बुलिंग की या उस तरह की चीज़ें बहुत होती हैं, खासकर बच्चों के, जिसमें अब्यूजिव और इंसल्टिंग और थ्रेटनिंग लैंग्वेज भी कई बार यूज़ होती है। तो इतने इस तरह का जो भी आपको कर रहा है तो उसको कोशिश करें कि आप बच्चे उसको ब्लॉक कर दें और अगर लगता है कि आप मेंटली उससे डिस्टर्ब हो गए हैं तो आप किसी बड़े से बात कर सकते हैं। एक और जो बच्चों में आम चीज़ें हम देखते हैं कि वो जहाँ भी जाते हैं तो लोकेशन शेयर करते हैं अपनी, वो उस तरह की चीज़ें हैं, तो उसको भी अवॉइड करना चाहिए क्योंकि कई तरह के क्राइम्स में हम देखते हैं कि आपकी जो लोकेशंस हैं या आपकी जो इन्फॉर्मेशन आपने शेयर की है Social Media के विभिन्न प्लेटफॉर्म्स में, तो उसके थ्रू फिर आपके साथ कई तरह की क्राइम एक्टिविटीज़ की जो रिस्क है वो बहुत बढ़ जाती है।
जी।
तो कोशिश करें कि आप लोकेशन वगैरह और इस तरह की चीज़ें शेयर ना करें, और करें तो जब आप वो उस लोकेशन से दूसरी जगह लोकेशन पे चले जाएं उसके बाद कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि कहीं आपको दिखाना है कि बताना है कि हम हमने ये प्लेस विजिट किया, तो वो लेटर ऑन आप कर सकते हैं।
तो वो भी एक बहुत ज़रूरी है जिसको हमें ध्यान रखना है। और एक और बात करें, जैसे कि बहुत सारे ईमेल्स आते हैं कि मैं, मेरा फ़ोन खो गया है या कहीं पे चोरी हो गया, इस तरह के आप इस अकाउंट में पैसे भेज दें या इस तरह की जो चीज़ें हैं, ये मेरे पास भी बहुत आए हैं और रक्षित ज़रूर आपके पास भी आते होंगे।
बिल्कुल सर। सर एक एग्जांपल मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि जैसे लोग अक्सर ऐसे फ्रॉड ईमेल्स बना करके भेजते हैं कि आ, मेरी बच्ची को कैंसर है उसके इलाज के लिए पैसे चाहिए कुछ फंडिंग कर दीजिए और इतने सारे लोगों ने मुझे पेमेंट किया है लेकिन मुझे इतना अमाउंट और रेज करना है और उसके साथ में एक डॉक्यूमेंट भी होता है कुछ फेक सा जिसको आप मान लेते हो कि ये किसी डॉक्टर का लिखा हुआ कुछ है जिसमें प्रिस्क्रिप्शन है दूसरी चीजें और बता रखा है कि इतना बिल आएगा आपको ट्रीटमेंट का और आप सोचते हो कि हम तो एक भले इंसान है और किसी के काम आ जाएँ इसलिए हम ये पेमेंट कर देते हैं क्या जा रहा है दो पाँच हजार रुपए पाँच सौ रुपए देने से लेकिन असल में वो पैसे किसी की मदद के लिए काम नहीं आ रहे होते हैं वो बस एक स्कैम होता है और हमें पता नहीं होता उसके बारे में।
जी। हम्म। जी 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 जी। जी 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 जी। हम्म। जी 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 जी। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर एडल्ट्स की बात करें तो जब भी हम इनकम टैक्स भरते हैं, इनकम टैक्स रिटर्न भरने के कुछ दिनों बाद कुछ खास तरह के ईमेल्स आने शुरू हो जाते हैं या फ़ोन कॉल्स आने लग जाते हैं कि आपका इनकम टैक्स रिफंड बना है तो आपके अकाउंट डिटेल्स दे दो या इस तरह की।
जी।
तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं।
जी।
वो जो ये जिनको जो इस तरह के कामों में लिप्त हैं वो उतने ही इनोवेटिव हैं और कोशिश करते हैं नए नए उनके माध्यम से कि आपको किसी भी प्रकार से वो अपने चंगुल में ले पाएँ।
हम्म।
तो हमें बहुत सजग रहने की ज़रूरत है। अपने जो भी बैंक अकाउंट डिटेल्स अगर हम बात करें या अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन कभी किसी के साथ शेयर ना करें जब तक वो बहुत ज़रूरी ना हो और सामने का जो सोर्स है उस पर आप ट्रस्ट उसको जानते ना हो, तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर हम अपने इन सारे मैसेज को अगर समराइज़ करें तो यही है कि जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो कभी भी Internet पे या जो विभिन्न माध्यम है उसको आप कभी भी ना शेयर करें, और जो आप अनजान जिसको है उसको उसके साथ भी कभी ना कभी कभी उसको शेयर ना करें। Face to face meeting, audio और वीडियो कॉल्स को अवॉइड करें, क्योंकि बहुत सारी ट्रिक्स Internet पे या जो लोग हैं इस तरह के वो अपनाते हैं कि आपको जी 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 आपको फ्लैटर करने की कोशिश करते हैं या कई तरह के और ऐसी बातें करते हैं जो फॉल्स प्रोमिसेस होते हैं या जो भी है आपको किसी ना किसी तरह से प्रभावित करने की कोशिश करते हैं, अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं कि आप उनके जो सूचनाएँ हैं वो दें अपनी पर्सनल।
जी जी जी। इमेज मैनिपुलेशन वाली चीजें कि आपके स्क्रीनशॉट्स लेकर के और फेस मॉर्फिंग वगैरह करके लोग उसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो ऐसा कभी ना करें, फ़ोटोज़ भी शेयर ना करें। और बहुत सारे प्राइवेसी फीचर्स और सेटिंग्स होती हैं अलग अलग उसमें, तो उनको ज़रूर आप ऑन करके रखें। आ, और ये भी देखा है कि Social Media Platforms में लोग अपनी रियल पिक्चर नहीं लगाते, कोई गलत फ़ोटो या अपनी एज या इस तरह की चीज़ें भी छुपाते हैं।
जी सर।
खासकर बच्चे ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं क्योंकि वो इन सब चीज़ों के बारे में अवेयर नहीं होते, तो उनको अपने उसमें फंसाना बहुत आसान होता है, तो बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो यह है कि बहुत से इसमें एज लिमिट्स होती हैं, लेकिन फिर भी बच्चे अपने अकाउंट्स क्रिएट कर लेते हैं फेक उसमें डेट ऑफ बर्थ या उस तरह की चीज़ें डाल के। तो पहले तो कोशिश करें कि आप उस तरह के मीडियम जो एज अप्रोप्रिएट है लीगली वही यूज़ करें, और अगर आप करते भी हैं तो अननोन लोगों से कम से कम इंटरेक्ट करें, या अगर हो सके तो बिल्कुल ना करें। आ, तो ये बहुत जी।
सर, फेक आइडेंटिटी और मिसयूज ऑफ ट्रस्ट के बारे में हमारे दर्शकों के कई सारे रिस्पांस मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन उनका एक कॉमन सवाल जो मुझे हर जगह दिखाई दे रहा है वो ये है कि रिपोर्ट किसे किया जाए अगर ऐसा होता है, अगर हम चीट किए जा रहे हैं, हमें समझ में आता है कि हम, हमारे साथ धोखा हो रहा है, तो हम किसे रिपोर्ट कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं?
हम्म, हम्म। जी जी।
ये तूर जी का हमारे पास में फिर से मैसेज है, तो क्या करना चाहिए?
जी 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 हाँ हाँ मैं इसको हम कर लें, जैसे कि मैंने बात की कि पिक्चर्स को अपलोड ना करें, अपनी लोकेशंस को शेयर ना करें, और जो भी अपनी इंफॉर्मेशन Internet पे जो भी आपको लगता है कि इंफॉर्मेशन है वो Internet पे एडुकेट और इनअप्रोप्रिएट चीज़ें हैं जो उसको अपलोड ना करें। अब जहाँ तक बात उन्होंने की कि हम किससे हम बात करें, तो अगर बच्चे हैं तो सबसे ज़रूरी है कि जो भी उनके आसपास जो ट्रस्टेड एडल्ट्स हैं उसमें पेरेंट्स हो सकते हैं, उनसे बात करें, टीचर्स से बात करें, किसी भी तरह की आप अनसेफ सिचुएशन में हैं।
जी।
इसके अलावा लोकल पुलिस सबसे आसान है कि सौ नंबर पे आप ज़रूर बात करें। आ, ये एक इजीली एक्सेसिबल नंबर है जो कहीं से भी देश के किसी भी कोने में, इवन आपका फ़ोन रिचार्ज नहीं है या उसमें वो नहीं है तो ये मिल जाता है। तो पुलिस को ज़रूर इन्फॉर्म करें आपके। इसके अलावा अगर बच्चे हैं तो चाइल्ड हेल्पलाइन पे भी रिपोर्ट कर सकते हैं इस तरह की चीज़ें। और जुवेनियल पुलिस यूनिट्स हैं अलग अलग शहरों में और गाँवों में, तो उस पर भी आप बात कर सकते हैं। चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ हैं, उनको एक्सेस कर सकते हैं। और ये national commission for protection of child rights है और national cyber crime reporting portal है जहाँ पे आप ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं। इसके अलावा अलग अलग जो राज्यों की पुलिस हैं उनके भी बहुत सारे, जब हम साइबर बुलिंग की बात करते हैं या उससे संबंधित जो इकोनॉमिक ऑफेंसेस हैं उसकी बात करते हैं, तो ये सारे हैं जिन पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं। और बच जी।
सर, अब अंत में हमारे पास दो मिनट रह गए हैं, तो एक एक्टिविटी हमारे दर्शकों के लिए दे दी जाए ताकि वो C I E T dot Kishore Manch at Gmail dot com पर हमें उस एक्टिविटी का अपना जो एफर्ट है वो दिखा सकें।
जी जी
और आप में से जिनके भी सवाल रह गए हों, क्योंकि ये इतना कॉम्प्रिहेंसिव टॉपिक था जिसके बारे में जितनी बात करें उतना कम है, तो आप अपने सवाल भी हमें ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं, मैं सर को जरूर फॉरवर्ड करूंगा।
जी। जी। जी।
आप अब सर के साथ ही एक्टिविटी सीखिए।
जी हाँ, जैसा कि हमने रक्षित पहले बात की थी कि बच्चों को कैसे आइडेंटिफाई करना है कि जो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर वो कैस अपना जो समय लगा रहे हैं वो यूज़फुल है कि नहीं। तो ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं किस तरह की टेबल वो बना लें जिसमें टाइम लिख लें और आप क्या किया है और कौन सा जो मीडियम है उसको आपने यूज़ किया है, कि वो न्यूज़पेपर है, टीवी है, मोबाइल है या लैपटॉप है, वो कितना टाइम आपने स्पेंड किया और उसके अलावा उसमें जब आपने जो भी कंटेंट कंटेंट एक्सेस किया या जो भी न्यूज़ आइटम देखा या जो भी आपने इन्फॉर्मेशन की वो आ, क्या थी और उसको वो यूज़फुल थी कि नहीं। तो इस तरह का आप अपना एक सेल्फ एक्टिविटी करें, अपने जो भी टाइम है उसको मॉनिटर करते रहें आपकी कब कब आपने क्या क्या चीज़ें की हैं और फिर वो यूज़फुल है कि नहीं। तो over a period of time आप अपने आप पता कर पाएँगे कि आप कितना Internet पे टाइम बिता रहे हैं और वो यूज़फुल है कि नहीं आपके लिए या फिर वो अनप्रोडक्टिव है। तो ये सारी चीज़ें, इस तरह की एक्टिविटी ज़रूर सारे बच्चे जो देख रहे हैं हमें और दर्शक जो बड़े हैं वो भी देखें, तो आपको एक सेल्फ रियलाइजेशन होगा कि आप जो कर रहे हैं Internet पे या जो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर, तो वो आपके जीवन को किस प्रकार प्रभावित कर रहा है, वो प्रोडक्टिव है या नहीं है। तो ये एक बहुत अच्छी एक्टिविटीज़ है जो मैं कहूँगा कि सब बच्चे करें और आपस में शेयर करें और feedback लें एक दूसरे का कि वो आ, क्या कर रहे हैं Internet पे और वो प्रोडक्टिव है कि नहीं। जी।
जी सर, आज आप हमारे साथ जुड़े, आपने इतने अच्छे तरीके से Social Media और मीडिया से जुड़े फ़ायदों और नुकसानों के बारे में बताया और किस तरह से हम उनसे बच सकते हैं, ये भी हमने काफ़ी कुछ जाना है। और मुझे लगता है कि दर्शकों की तरफ से काफ़ी सारे सवाल हैं जो हमें आएँगे भी ईमेल पर, वो मैं आपको ज़रूर भेजूँगा ताकि अगली बार हम उनके जवाब आपसे सुन सकें। और आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
दर्शकों, अभी तो हम लेंगे आपसे विदा, लेकिन ढाई बजे आपके लिए हम क्लास ट्वेल्थ के लिए लेकर के आएँगे मैथमेटिक्स की क्लास रिलेशंस एंड फंक्शंस, और सवा तीन बजे आप देखेंगे हिस्ट्री क्लास 11 एंड ट्वेल्थ के लिए epidemics in India from the pages of history. देखते रहिए किशोर मंच।